मैं दीक्षा फर्स्ट Creationz में आपका वेलकम करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जो कि हेल्पफुल हो सकती हैं आपके प्रोडक्ट्स की फ़ोटोग्राफी के लिए। और photography के बाद जो हम अपनी फ़ोटोज़ को एडिट करते हैं उसमें भी क्या टेक्निक्स हम यूज़ कर सकते हैं वो भी बिना किसी दूसरे ऐप को इंस्टॉल करे, वो मैं आज आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब भी हम अपने आ, किसी भी प्रोडक्ट की फ़ोटोग्राफ लेते हैं, फ़ोटो क्लिक करते हैं, तो हमको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए पहले वो मैं आपको बता देती हूँ। पहली चीज़ है कि हमें अपने फ़ोन का जो ब्राइटनेस है वो फुल रखना चाहिए। ओके, इससे फ़ोटोज़ जो हैं वो पूरी क्लियर होती हैं। और सेकंड थिंग ये कि जो भी नेचुरल लाइट होती है, जब हम घर के बाहर होते हैं या बाहर निकलते हैं तब जो लाइट आती है वो वाली लाइट में हम अगर फ़ोटोज़ क्लिक करें तो हमारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो बहुत ही एनहेंस्ड वे में शो होते हैं, है ना। तो ये आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे ये अपने प्रोडक्ट की अलग-अलग एंगल्स से फ़ोटोज़ क्लिक कर रही हूँ ताकि मुझे जो एक अच्छा एंगल है या एक अच्छा फ्रेम है वो मिल सके, एक अच्छा बैकग्राउंड मिल सके और कहाँ पे मेरी फ़ोटोज़ बहुत क्लियर हैं मैं वो देख सकूँ। तो मैं यूजुअली हर एक फ़ोटो जो भी मेरा प्रोडक्ट होता है उसकी कई सारी फ़ोटोज़ क्लिक कर लेती हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए। ओके, तो अब मैं इसमें इसी फ़ोटो को अगर मैं लेती हूँ तो मैं क्या करूँगी कि इसको अब आप देख सकते हैं इसमें डिफरेंट एडिटिंग ऑप्शंस भी हैं और शेयर करने का भी ऑप्शन है, फेवरेट का ऑप्शन है, डिलीट का ऑप्शन है, है ना। तो मैं इसमें जाऊँगी सबसे पहले एडिटिंग में, एडिट ऑप्शन पे। ओके, अब मैं एडिट में आई जब, तो आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने क्रॉप का जो की था उसको टच किया और अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, मुझे जितना मेरा डिज़ायर्ड बैकग्राउंड है मैं सिर्फ उतना ले रही हूँ और मैंने ये इसको क्रॉप कर दिया। क्रॉप करने के बाद अब मैं इसको राइट क्लिक कर दे रही हूँ। अब नेक्स्ट जो है ब्यूटीफाई का ऑप्शन आप देख सकते हैं, इसमें different types of beautify options हैं, है ना। बट मुझे कोई भी ब्यूटीफाई ऑप्शंस नहीं चाहिए तो मैं इसको नन कर दे रही हूँ। ओके, देन आप देख सकते हैं फ़िल्टर्स का भी ऑप्शन है, कई सारे फ़िल्टर्स अवेलेबल होते हैं हमारे फ़ोन्स में। और आप ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि मैं इसके लिए कोई भी दूसरा ऐप यूज़ नहीं कर रही हूँ, जो हमारे फ़ोन्स में अवेलेबल होती हैं एडिटिंग ऑप्शंस, मैं उन्हीं को यूज़ कर रही हूँ। ये आप देखिए different colours and different filters यहाँ पे मिल जाते हैं, बट मुझे कोई भी फ़िल्टर यूज़ नहीं करना है इसलिए मैं इसको कैंसिल कर रही हूँ। देन मुझे अब सिंपली चाहिए कि मैं एक टेक्स्ट इसमें ऐड करूँ, तो मैं टेक्स्ट जो है वो यहाँ पे ऐड करती हूँ। मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम ही डाल देती हूँ, फर्स्ट Creationz. ओके, अब ये जो मेरा फर्स्ट Creationz है इसको मैंने कलरफुल बनाना है, है ना। मतलब एक कलर्ड ऑप्शन मुझे इसके लिए चाहिए कि ये थोड़ा सा कलरफुल रहे। इसके लिए मैं क्या करूँगी, यहाँ से आप कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं कैसा आपको रखना है। तो यहाँ पे ये आप देखिए, ये जो कलर है है ना? ये थोड़ा सा एनहेंस्ड होके आएगा, इसलिए मैं इसको यहाँ पे रख ले रही हूँ। और अगर मुझे इसका साइज़ इंक्रीज़ करना है तो मैं इसको इस तरीके से स्ट्रेच कर देती हूँ। तो ये मेरा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे ऐड हो गया है और यहाँ पे different bubbles and water marks available होते हैं, आप इसमें से कुछ भी ट्राई कर सकते हैं। ओके तो मेरा इतना सफिशियंट है जो मुझे चाहिए था टेक्स्ट। अब मैं इसको राइट क्लिक कर रही हूँ। देन हम आते हैं एडजस्ट में। अब एडजस्ट में क्या है, आप यहाँ पे हमको अपनी एडिट जो फ़ोटो है वो एडिट क्यों करनी है, उसको एडजस्ट क्यों करना है, ताकि हम जो हमारा प्रोडक्ट है उसको एज it is show कर सकें अपने फ़ोटोज़ के थ्रू कि ये कैसा दिखता है। ओके तो कई बार होता है कि फ़ोटोज़ में चीज़ें थोड़ी सी एनहेंस नहीं हो पाती हैं, तो उसके लिए हम फ़ोटोज़ को एडिटिंग करते हैं। ओके और फिर अब जब ये इसकी जो ब्राइटनेस है मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर रही हूँ और फिर उसके बाद यहाँ पे मैं शार्पन में आती हूँ। ओके यहाँ पे अब जो डिज़ाइन है मेरी फ़ोटोग्राफ की वो मैं चाहूँ अगर तो थोड़ा सा क्लैरिफाई कर सकती हूँ। तो ये अपने हिसाब से अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग आप इसको शार्प कर सकते हैं। देन आता है कॉन्ट्रास्ट। कॉन्ट्रास्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो आपका प्रोडक्ट है उसके कलर को ज़्यादा ही हाईलाइट हो जा रहा है वो, है ना। तो इसलिए कॉन्ट्रास्ट बहुत ही मिनिमल यूज़ करना चाहिए अगर आप करना चाहते हैं तो। ब, बल, बाकी मैं इसको यूज़ करती नहीं हूँ, है ना। देन आते हैं सेचुरेशन में। सेचुरेशन में क्या है कि ये आपके जो प्रोडक्ट्स हैं उनके कलर्स को हाईलाइट करता है या फिर पूरा ही जो है उसको ब्लैक एंड वाइट कर देता है, है ना। तो वो आपकी मर्ज़ी है आप इसको करना चाहें या नहीं, बट मैं सजेस्ट करूँगी कि इसको ना ही यूज़ करें तो बेटर होगा। देन आता है विजनेट। विजनेट में क्या होता है कि आप जितना चाहें यहाँ पे शेडो फॉर्म कर सकते हैं। ओके, ये डिफरेंस आप देख सकते हैं, मैं आपको बता रही हूँ फिर से। जितना आप चाहते हैं यहाँ पे शेडो, जो साइड्स में, जो फोटोग्राफ के साइड्स में जो शेडो बन रहा है उससे थोड़ा सा हमारी जो प्रोडक्ट है वो हाईलाइट हो जाता है, एनहेंस्ड होके दिखने लगता है। तो इस तरीके से ये जो मेरा फोटोग्राफ है वो मुझे अब परफेक्ट है। अब इसके अलावा मुझमें मुझे इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं। ओके, तो मैं अब इसको सेलेक्ट करती हूँ। अब मैं आ, मेरे लिए तो फ़िलहाल ये फ़ोटो परफेक्ट हो चुकी है, मुझे और भी कोई भी चेंजेस इसमें नहीं चाहिए। बट अगर आप लोगों को इसमें कोई भी चेंजेस चाहिए हों, लाइक और भी कोई ऑप्शंस देखने हो तो मैं वो आपको बता देती हूँ। फर्स्ट है ये देखिए फ्रेम, तो इसमें आपको जैसा भी फ्रेम चाहिए वो आप इसमें यूटिलाइज़ कर सकते हैं, है ना। मुझे इसमें कोई भी फैंसी फ्रेम्स नहीं चाहिए, तो मैं क्या कर रही हूँ, जो नॉर्मल फ्रेम जिसमें ऑलरेडी था ये मैं वही रख रही हूँ। देन आते हैं हम मोज़ाइक में। मोज़ाइक में क्या होता है कि अगर आपको कहीं पे कोई चीज़ इरेज़ करनी हो या शो ना करनी हो, जैसे ये आप देख रहे हैं, मैं इसको अगर थोड़ा भी ड्रैग कर रही हूँ तो ये क्या हो रहा है, ये सारी चीज़ें हट जा रही हैं, है ना। बट मुझे ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए, है ना। इसमें भी कई सारे ऑप्शंस होते हैं, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये भी देख सकते हैं, अगर आप कोई ऐसे कैरेक्टर्स इसमें ऐड करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं। ओके, और भी डिफरेंट चीज़ें हैं, यहाँ पे फ्लावर्स बने हुए हैं, अगर आप इन फ्लावर्स को, लीव्स को, इनको आप ऐड करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। बट मुझे इनमें से कोई भी चीज़ें नहीं चाहिए, इसलिए मैं इसको नहीं यूज़ कर रही हूँ। और सपोज़ कुछ ऐसी लाइंस हैं या सपोज़ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको इरेज़ करनी हो, वहाँ से हटानी हो, तो क्या करेंगे आप, यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं, एक ऑब्जेक्ट्स का और एक है लाइंस का। तो ऑब्जेक्ट्स में क्या करना है, सपोज़ आपको कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो आपको इरेज़ करना है, लाइक ये लीफ है, मैं इसको इरेज़ करना चाहूँ अगर, तो ये क्या होगा, इसको मैं टच करते जाऊँगी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद, तो ये इरेज़ होने लगेगा। ये आप देख सकते हैं, ये कम्प्लीटली इरेज़ होता जा रहा है, है ना। ये देखिए, ये इरेज़ हो रहा है। ओके, और अगर मुझे ऑब्जेक्ट नहीं इरेज़ करना है, मुझे इसकी जगह लाइंस इरेज़ करनी है, तो मैं क्या करूँगी, इसको पहले फुल कर लूँगी और इसकी लाइंस, ये देखिए लीफ की जो लाइंस हैं वो इरेज़ हो रही हैं, राइट, ये लाइंस इरेज़ हो गई। तो अगर कहीं पे कभी ऐसा होता है कि आपको कोई लाइन इरेज़ करनी है तो आप इस तरीके से इन लाइंस को इरेज़ कर सकते हैं। ओके, बट मुझे अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ भी नहीं करना है, तो मैं अब क्या कर रही हूँ, इतने में ही अपनी फ़ोटोग्राफ को सेव कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरा बताया हुआ तरीका कैसा लगा? अगर आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है इस वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में, एंड uh, मेरे चैनल को फर्स्ट Creationz को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching.